शांति की शक्ति से शांति जग में लानी है।
शांत मन हो तन हो शीतल, शांत मन हो तन हो शीतल,
ऐसी दुनिया बनानी है। शांति की शक्ति से शांति जग में लानी है। शांति की शक्ति से।
आज 19 दिसंबर 2021 अव्यक्त बाप दादा के रिवाइज्ड कोर्स है 13 दिसंबर 89। टाइटल है दिव्य ब्राह्मण जन्म के भाग्य की रेखाएं। दोबारा बोलता हूं, <clears throat> दिव्य ब्राह्मण जन्म के भाग्य की रेखाएं। जब भी आपका जन्म होता है तो आपके भाग्य की रेखाएं साथ-साथ लिखी हुई होती है। और जब आपका जन्म दिव्य ब्राह्मण जन्म होता है, दिव्य ब्राह्मण, जो जितने भी ब्राह्मण हैं, बाबा के बच्चे हैं, दिव्य मना एक होता है फिजिकल बर्थ, एक होता है स्पिरिचुअल बर्थ। तो स्पिरिचुअल बर्थ, हम आत्माओं का जन्म, हमने अपने बाप को पहचान लिया, उसने हमें पहचान लिया, तो हमारा यह है दिव्य ब्राह्मण जन्म। जब हमारे जन्म दिव्य हो गया तो हमारे भाग्य की रेखाएं बदल जाती हैं, हमारा सर्वश्रेष्ठ भाग्य हो जाता है।
दुनिया में भी आज बाबा ने दुनिया से कंपेयर किया, दुनिया में जन्म होता है तो जन्मदिन मनाते हैं, फिर एंगेजमेंट होती है तो एंगेजमेंट डे मनाते हैं, शादी होती है तो शादी डे मनाते हैं, फ्रेंड्स बनते हैं तो फ्रेंडशिप डे मनाते हैं, स्कूल में गए तो स्कूल डे मनाते हैं। और यहाँ एक ही टाइम बाबा के घर आए, कोर्स करना शुरू किया, एकदम पहले समझ आ जाती है कि ये अलग है। उसी समय हमारा सारे संबंध उस एक से बन जाते हैं। तो हमारा अलग-अलग इवेंट नहीं है, एक ही इवेंट में सारे रिश्ते बन गए। तो कितना अलग है। <clears throat> फिर बाबा ने कहा पता सब कुछ है हमको, पर हम समय पर भूल जाते हैं। इसलिए बाबा ने कहा लेकिन साक्षी होके देखो। बाबा भी साक्षी होके देखता है, मेरे बन गए, अब कहाँ कहाँ जा रहे हैं, कहाँ कहाँ रिलेशन रखे हैं। तो ऐसे बाबा ने कहा तुम भी अपने आप को साक्षी होके देखो, डिटैच होके ऑब्जर्व करो अपने आप को कि मेरी बुद्धि कहाँ कहाँ जा रही है। कहने को तो मैं बाबा को हूँ, मेरा नया जन्म हुआ है, पिछले जन्म से मर गया हूँ, पर चेक करो अपने आप को। ठीक है, तो साक्षी बनके पाठ बजाने की प्रैक्टिस रोज करनी है हमने। डिटैच हो जाओ, प्रैक्टिस करो। तो योग में हम करते हैं, तो योग में कैसे करना है वो बाबा ने बताया। तो फिर बाबा ने आज बहुत स्पष्ट रूप में बताया कि आपके हाथ की रेखाएं या मस्तक की रेखाएं कैसे चमकती है, कैसे बदलती है। तो उसके लिए बाबा ने चार भाग्य की लकीरें बताई। चार चीज़ों का बहुत ध्यान रखना और चेकिंग करते रहना। अगर उसमें परफेक्शन है तो आपका भाग्य साथ साथ बदलता जाएगा। तो चार बातें कौन सी है? स्मृति में रखना है और सारा दिन अवेयरनेस में रखना है कि मेरा ये पहला दिव्य जन्म है। हमेशा याद रखे, मैं लौकिक नहीं हूँ, मैं अलौकिक हूँ, स्पिरिचुअल हूँ। बाबा के पास मेरा जन्म हुआ है। अब बाबा जो कहेगा मुझे वही करना है।
दूसरा परमात्म पालना की रेखा, मुझे परमात्मा पाल रहा है। दुनिया भी कहती है भगवान हमें पालता है, पर हमें तो रियली पालता है। कैसे पालता है डिटेल बाबा बताएंगे बाद में। फिर तीसरा है परमात्मा पढ़ाई की रेखा, परमात्मा हमें पढ़ा रहा है तो रेखाएं तो बदलेंगी ना। और चौथा है निस्वार्थ सेवा की रेखा। दुनिया में तो स्वार्थ है, अपना मतलब है तो सब कुछ करेंगे, अपना मतलब नहीं है तो कुछ नहीं करेंगे। यहाँ हमें कोई किसी से स्वार्थ नहीं, फिर भी सेवा करते हैं। तो कितना निस्वार्थ सेवा करते हो, यानी इन चारों को बगैर हम ध्यान से देखेंगे, अटेंशन रखेंगे, क्या चा, क्या ये चारों हमारे बाबा के कहे अनुसार चल रहा है, तो आप खुद देखोगे कैसा आपका भाग्य बनता है। <clears throat> तो चारों की बाबा ने फिर डिटेल बताई है। तो फिर बाबा ने कहा गीता पाठशाला है ये, तो यहाँ पर गीता में भगवान ने ज्ञान किसको सुनाया? अर्जुन को। तो अर्जुन कोई और था कि आप हो? तो बाबा ने आपको कितने प्यार से पुकारा, हे अर्जुन। एकदम ये बात शब्द ही अपील करना चाहिए कि बाबा हे अर्जुन मुझे ही कह रहा है। अर्जुन माना जो इस ज्ञान को अर्जित करे, अपने जीवन में धारण कर ले, तो वो अर्जुन आप ही हो। तो इसका अभ्यास कैसे करना है आपको याद आना चाहिए। अब घर में हो कि दुकान में हो, जहाँ बंदा घर में ज़्यादा रहेगा तो घर का काम याद रहेगा, बिजनेस में आया तो बिजनेस में याद रहेगा। तो आप कहाँ पर हो, अपनी स्थिति को चेक करो, ठीक है। तो जब योग में बैठते हो तो सारी मुरली योग की है, तो आत्म अभिमानी होने के बदले कहीं योग में सेवा भी याद नहीं आनी चाहिए। आपको बाबा की सेवा ही है वो भी नहीं आनी चाहिए, क्योंकि अंत में जब आप अशरीरी बनकर के परम धाम पहुंच जाओगे, बाबा के साथ रहोगे, तब अंत के पेपर में पास होंगे। सेकंड का पेपर होगा, उस समय कुछ भी याद ना आए, सेवा भी याद ना आए। <clears throat> वो भी बाबा ने इशारा दे दिया कि अंत के समय में क्या होगा।
और फिर बाबा ने कहा अगर हलचल होती है, माया आती है, क्योंकि माया ही हिलाती है, इसका मतलब आपने माया के लिए कुछ मार्जिन रखी हुई है। माया वहीं पर आती है जहां आपने माया के लिए मार्जिन रखी है। चलो इतना तो चलता है, इतना तो ठीक है, ठीक है। इसलिए माया के लिए कोई मार्जिन नहीं रखना, तो माया कभी आएगी नहीं, क्योंकि आए फिर भगाओ, फिर तो टाइम लग जाएगा ना, टाइम वेस्ट भी नहीं करना है। तो अभी नहीं तो <clears throat> कभी नहीं, ये ब्राह्मणों के लिए ही कहावत है। इसलिए तीव्र पुरुषार्थी बनना है। बाबा ने कहा और मुझे उसी समय करना है। फिर बाबा ने वरदान में समझाया कि आप कौन हो आज? मोह जीत हो। तो मोह कुछ कैसे जीतेंगे? जब आप सब कुछ, जितने भी आपके पास खजाने बाबा से मिलेंगे, वो बाबा को विल कर दोगे। बाबा को विल करना मीन्स बाबा आपने दिया ये, आपका ही है ये, तो मुझे सिर्फ ट्रस्टी बनके बाबा की श्रीमत प्रमाण इसको यूज करना है। जितना हम बाबा की श्रीमत प्रमाण यूज करेंगे, जब है ही बाबा का तो मेरा है ही नहीं कुछ, तो मोह किससे रहेगा? और वो भी हर समय और संकल्प सहित, हर समय अटेंशन रखना है और हर संकल्पों में अटेंशन रखना है इसका। और फिर लास्ट में बाबा ने कहा मोह जीत तो बनना है, पर स्नेह तो रखना ही है ना, स्नेह तो नहीं खत्म करना। तो एक दूसरे के स्नेही बनने के लिए दो वैल्यू चाहिए, एक तो सरलता और सहनशीलता। सरलता मीन्स इजी नेचर, किसी बात को पकड़ के बात को पतंगड़ नहीं बनाना है। Easy nature, let go nature, let go कर दो, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। और हर एक को सहनशील बनना है। जैसे माँ बच्चे को सहन करती है, ऐसे सारा विश्व मेरा परिवार है, हर एक को सहन करना है, तब स्नेह सबसे रहेगा। ओम शांति। अभी हम सुनेंगे विस्तार से। टाइटल है दिव्य ब्राह्मण जन्म के भाग्य की निशानी। आप सबका दिव्य जन्म है ना, अलौकिक जन्म है ना, स्पिरिचुअल जन्म है ना। आप आत्मा हो, आपने अपने को समझ गए कि हम आत्मा हैं, उस परमात्मा की संतान है। ये बात याद रही तो आपका दिव्य यानी अलौकिक ब्राह्मण जन्म है। <clears throat> तो आज विश्व रचयिता बाप दादा शिव बाबा ने ब्रह्मा के तन में आकर के मनुष्य सृष्टि रची है, इसलिए बाप दादा अपने विश्व की सर्व मनुष्य आत्माओं रूपी बच्चों को देख रहे हैं। सर्व आत्माओं में अर्थात सर्व बच्चों में दो प्रकार के बच्चे हैं। एक है बाप को पहचानने वाले, हम बच्चों ने बाबा को पहचान लिया, और दूसरे हैं भक्ति मार्ग वाले यानी पुकारने वाले और परखने का प्रयत्न करने, परख रहे हैं कौन भगवान है, कौन है, क्या है। लेकिन है तो सभी बच्चे, चाहे भक्ति मार्ग के हैं चाहे ज्ञान मार्ग के हैं। तो आज दोनों प्रकार के बच्चों को देख रहे थे। तो सर्व बच्चों में से पहचानने वाले, जिन्होंने बाबा को पहचान लिया, और प्राप्त करने वाले, जो बाबा से प्राप्तियां कर रहे हैं सारे खजानों की, वो बच्चे क्या देखा बाबा ने? बहुत थोड़े हैं। और पहचान करने के प्रयत्न वाले अनेक हैं। बाबा को भी आजमा रहे हैं, उसमें वो बच्चे ज़्यादा हैं। तो पहचानने वाले बच्चों के, जिन्होंने बाबा को पहचान लिया, पहचानने वाले बच्चों के मस्तक पर क्या देखा बाबा ने? श्रेष्ठ भाग्य की लकीर चमक रही है। देखो अपना अपना भाग्य, अपना मस्तक देखो, चमक रही लकीर लकीर। तो सबसे श्रेष्ठ भाग्य की लकीर है बाप द्वारा दिव्य ब्राह्मण जन्म की। बाबा के बच्चे बन गए, सबसे बड़े तकदीरवान वही हैं। तो दिव्य जन्म की रेखा अति श्रेष्ठ चमक रही है, खाली चमक नहीं रही, अति श्रेष्ठ चमक रही है। दूसरी साइड पुकारने वाले अनजाने भी जानते कुछ नहीं है, मानते यही है कि भगवान ने हमें रचा है, उसने ही भेजा है हमें। लेकिन अनजान होने के कारण दिव्य जन्म की अनुभूति तो नहीं कर सकते कि हमारा ये अलग नया जन्म है, पिछले जन्म से मर गए नया जन्म है, ये तो अनुभूति नहीं कर सकते।
आप भी कहते हो हमें बाप दादा ने दिव्य जन्म दिया। खाली शिव बाबा ने नहीं, दादा ब्रह्मा के, ब्रह्मा माँ है ना, शिव बाबा बाप ब्रह्मा माँ, इन्होंने दिव्य जन्म दिया। दुनिया वाले भी कहते हैं भगवान ने रचा, भगवान ही क्रिएटर है, रचता है, भगवान ही पालनहार है, कहते दोनों यही है। लेकिन लेकिन दोनों के कहने में कितना अंतर है। फर्क क्या है दोनों में? भक्ति मार्ग और ज्ञान मार्ग है। आप अनुभव से कहते हो, आप नशे से कहते हो, आप नॉलेज से कहते हो कि हमको बाप दादा मात पिता ने रचा, अर्थात ब्राह्मण जन्म दिया। रचता को, रचता को और जन्म को, जन्म पत्री को, यानी दिव्य जन्म की विधि और सिद्धि। विधि क्या है? जन्म हमारा दिव्य जन्म है और दिव्य जन्म होते ही सफलताएं, सिद्धि सबको जानते हो और हर एक को अपना दिव्य जन्म का बर्थडे याद है ना? कब बाबा का घर में आपका जन्म हुआ, सबको जन्म याद है ना? अब लौकिक बर्थडे तो कोई नहीं मनाता ना, अलौकिक मनाते हो ना बर्थडे। अगर आप अलौक अभी भी लौकिक मनाते हो, इसका मतलब आप बाबा के बने ही नहीं हो, आपका दिव्य जन्म हुआ ही नहीं है।
अगर बच्चे मना दे तो नहीं, हमारा बर्थडे बच्चे मना।
बच्चे मनाए उनकी मर्जी है, बच्चे मनाते कोई बात नहीं, पर हमारी भावनाएं नहीं चाहिए, हमारे को वो खुशी नहीं अंदर से चाहिए। बच्चों खुशी के लिए तो कुछ करना पड़ता है, पर आपको इंटरनली नहीं कि मेरा बर्थडे है विश आप एक्सेप्ट करो, नहीं, दिल से नहीं करो, ठीक है, फॉर्मेलिटी करनी पड़ती है, रहना तो दुनिया में है, पर नहीं। हर एक को अपना दिव्य जन्म का बर्थडे याद है ना? इस दिव्य जन्म की विशेषता कौन सी है? साधारण जन्मधारी आत्माएं अपना बर्थडे अलग मनाती, फ्रेंड्स डे अलग मनाती, पढ़ाई का दिन अलग मनाती। और आप क्या कहेंगे? आपका बर्थडे भी वही, तो मैरिज डे भी वही, और पढ़ाई का दिन भी वही।
मदर डे कहो, फादर डे कहो, एंगेजमेंट डे कहो, कुछ भी डे कह लो, सब एक ही है। तो ऐसा दिव्य जन्म कभी सुना? सारे कल्प में, पूरे साइकिल में ऐसा दिन आप आत्माओं का फिर कभी भी नहीं आता। सतयुग में भी बर्थडे और मैरिज डे एक नहीं होगा, लेकिन इस संगम युग के इस महान जन्म की ये विशेषता भी है और विचित्रता भी है। दिखता भी कुछ नहीं है। किससे आपकी मैरिज हुई है, कौन आपका फादर है, दिखता भी कुछ नहीं है, उसका चित्र भी नहीं है, शरीर भी नहीं है, और विशेषता भी है, स्पेशलिटी भी है। वैसे तो जिस दिन ब्राह्मण बने वही जन्मदिन, वही मैरिज दिन, मैरिज दिन वही है ना। क्यों? क्योंकि सभी बाबा के बनने के बाद वायदा करते हो। क्या करते हो? एक बाप दूसरा ना कोई। यानी आज के बाद, आज से जो बाबा मुझे कहेगा मुझे वही करना है। अब से मैंने किसी और की नहीं सुननी है, ना मनमत लगानी है, ना किसी रिश्ते नातों की सुननी है। ये है मेरा तो एक बाबा, दूसरा ना कोई। और ये दृढ़ संकल्प पहले ही करते हो ना, क्या तुम्ही से खाऊं, तुम्ही से बैठूं, तुम्ही से सर्व संबंध निभाऊं। ये सबने वायदा किया है ना, तेरा भाना मीठा लगे, जो तुम कहोगे वो अच्छा लगता है, सबने वायदा किया है ना। फिर बाबा ने पूछा एक एक से, पांडवों ने, भाइयों ने किया वायदा? किया? कहाँ दिलाओ ना ऐसे ऐसे, हाँ किया। माताओं ने कि वेरी गुड। कुमारियों ने <laughs> किया जी, सभी ने वायदा किया। तो और कहाँ स्वप्न में भी मन नहीं जा सकता, सपने में भी किसी और के लिए मन नहीं जा सकता। ऐसे पक्के हो ना, वह कोई साथी चाहिए। हाँ जी, कोई साथी चाहिए, जीवन साथी वो तो नहीं चाहिए ना, मम्मा तो है ही है।
या सेवा के लिए कोई विशेष साथी चाहिए? कोई सेवक बोलो नहीं जी वे दे दो मुझे सेवा के लिए बस, ऐसा तो नहीं है कोई। तो साथी दिवस किसका मनाएंगे? बदल गया ना, साथी दिवस कोई और बन गया फिर तो। सेवाधारी साथी का, वह बाप साथी है उसका दिवस मनाएंगे। बाप साथी है ना, असली साथी तो वही है। चाहे सर्विस करने वाले हैं, चाहे सर्विस लेने वाले हैं, लेकिन सेवा के समय सेवा की। फिर इतने न्यारे और प्यारे बनो जो जरा भी विशेष झुकाव नहीं हो, है ना, पर्टिकुलर उसी पे डिपेंडेंट हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। जो सेवा में मदद करेगा वो विशेष होगा ना, स्पेशल होगा ना, चाहे भाई हो चाहे बहन हो। अब जो विशेष पर्टिकुलर सेवा करता वो फिर विशेष अधिकार भी रखेगा। मैंने इतना किया, एक्सपेक्ट तो उनसे भी करेगा, ये भी तो मेरे लिए कुछ करेंगे, अधिकार उस पर विशेष रखेगा। तो सेवा के साथी बनो, ऐसे नहीं कि सेवा करनी नहीं है, तो सेवा के साथी बनो, लेकिन न्यारे प्यारे यानी साक्षी होकर साथी बनो, डिटैच हो जाओ और चेक करो, ऑब्जर्व करना सिर्फ कि मैं अटैचमेंट तो नहीं मेरी, बाबा की सेवा कर रहे हैं, बाबा को प्रत्यक्ष करने के लिए कर रहे हैं कि अपना नंबर बनाने के लिए कर रहे हैं, ये चेक करो। अब होता क्या है, साक्षीपन भूल जाता है तो सिर्फ साथी बनने में फिर बाप भूल जाता है। साक्षी बन पाठ बजाने की प्रैक्टिस करो। जो जिसको चाहते थे सेवा में वो मिल गया, बस आपे गप्पे मारते रहो, बाबा तो भूल गया फिर तो। तो फिर बाबा ने देखा हर बच्चे के मस्तक पर विशेष चार भाग्य की लकीरें चमकती हैं। भाग्य बनता कैसे हमारा? चार बातों से। ध्यान से सुनेंगे सारे चार बातें। जिसमें कमी है वो अभी से चेक करेगा और अपना भाग्य जितना बनाना चाहे बना सकता है। पहला, दिव्य जन्म की रेखा, हमारा ये अलौकिक जन्म है, स्पिरिचुअल जन्म है, ये याद रखो हमेशा, तो भाग्य की रेखाएं बदलती जाएंगी। दूसरा, परमात्म पालना की रेखा, परमात्मा मेरी पालना कर रहा है, वो देखो रेखा। तीसरा, परमात्म पढ़ाई की रेखा, परमात्मा मुझे पढ़ा रहा है। और चौथी, निस्वार्थ सेवा की रेखा, स्वार्थ नहीं होना चाहिए, निस्वार्थ। ये चारों चीज आपका भाग्य बनाती हैं। सभी के मस्तक में क्या देखा बाबा ने? चारों ही भाग्य की रेखाएं चमक रही हैं, लेकिन कितना प्यार से बाबा खुश होते हैं ना, सबके माथे पर ये चमक रही है, बड़े खुश होते हैं। लेकिन, लेकिन क्या होगा? चमक में और सदा एक रस वृद्धि को प्राप्त करने में फर्क होने के कारण चमक में अंतर दिखाई देता है। आत्मा चमकती कैसे है? जब उसमें गुण आते हैं, शांति आ गई, पवित्रता आ गई, प्रेम आ गई, ये चमकती आत्मा, पर उसमें फर्क दिखाई देता है। आदि से जब से बाबा के बने आप, अब तक चारों ही रेखाएं सदा यथार्थ रूप से चलती रहे, वो बहुत थोड़ों की है। चारों चीजों की स्मृति रहे, ऐसे चलते रहे, वो बहुत थोड़ों की है। क्यों? क्योंकि बीच बीच में कोई ना कोई बात में भाग्य की लकीर या, या तो खंडित होती है, वह चमक कम होती है, यानी स्पष्ट नहीं होती। जैसे हस्त रेखाएं भी देखते हैं ना, कोई की खंडित होती, कोई की एक रस होती है, है ना। बाकी रेखा किसी की बिल्कुल स्ट्रेट है, किसी की खंडित है, है ना। कोई की एक रस होती है, कोई की स्पष्ट होती है, कोई की स्पष्ट नहीं होती। तो बाप दादा भी बच्चों के भाग्य की रेखा को देखते रहते हैं।
दिव्य जन्म तो सभी ने लिया, दिव्य जन्म तो सभी ने लिया, लेकिन दिव्य जन्म की रेखा खंडित होती वह स्पष्ट नहीं होती। क्यों? क्योंकि अपने जन्म के धर्म में अखंड नहीं चलता। अपना जन्म हो गया ना, हमें बाबा का बच्चा बन गया, जैसे बाबा कहेगा वैसे करना मैंने, उसमें अखंड नहीं चलता। तो उनके तो उनके भाग्य की लकीर खंडित हो जाती है। धर्म क्या है, कर्म क्या है? क्या है धर्म हमारा, क्या कर्म हमारा, उसको तो जानते हो ना। धर्म क्या हमारा? हमारे जीवन की धारणा है। धर्म क्या है मेरा? पवित्रता। धर्म क्या है मेरा? शांति, है ना। अत्यंत सुख में रहना, आनंद में रहना, ये मेरा धर्म है। और मेरा कर्म भी ऐसे ही होना चाहिए, ठीक है। तो ये है मेरा ब्राह्मण धर्म। मैं ब्राह्मण बन गया हूँ, बाबा का बच्चा बन गया हूँ, धर्म का याद रहना आपको। मेरा दिव्य धर्म है, अलौकिक धर्म है, अलौकिक जन्म है। ऐसे ही दूसरा क्या था? परमात्म पालना में भी, ऐसे ही परमात्म पालना में तो सभी ब्राह्मण चल ही रहे हो। कौन पाल रहा है? परमात्मा की खुद ही पाल रहे हो? परमात्मा पाल रहे हैं ना। चाहे समर्पित हो, चाहे प्रवृत्ति में हो, परिवारों में हो, लेकिन बाप के डायरेक्शन से चल रहे हो। प्रवृत्ति वाले क्या कहेंगे? क्या कहेंगे परिवारों में आने वाले? अपना कमाए हुआ खाते हो, हम तो कमाते हैं जी, हम तो खुद ही खाते हैं, ऐसा करते हो? वह बाप का खाते हो। कैसे पता लगा बाप का खाते हो कि अपना कमाया खाते हो? बाप का खाते हैं ना। क्यों? क्योंकि अपना सब कुछ बाप को दे दिया, तो बाप का ही हुआ ना। चाहे कमाते भी हो, खुद कमाते भी हो, लेकिन कमाया हुआ धन बाप के हवाले करते हो या अपने काम में लगाते हो? यानी ट्रस्टी हो ना, पैसा तो अपने पास रखेंगे, पर बाबा ये आपका ही है, आपका ही सब कुछ है। बाबा कहते अच्छा मेरा है, ओके, अब इसको ट्रस्टी समझ के यूज़ करो, अपने पर पर्सनल पूछ के लगाओ मुझसे, बिना पूछे कुछ यूज़ नहीं करना तुमने। यह ट्रस्टी बनना, क्योंकि ट्रस्टी का अपना कुछ नहीं रहता। गृहस्थी में अपनापन होता है, मेरी मम्मी है ना, ये गृहस्थीपन होता, अपनापन होता है। ट्रस्टी अर्थात सब बाबा का है, ट्रस्टी अर्थात सब बाबा का है। अपने हाथ से खाना बनाते हो तो भी समझते हो ना ब्रह्मा भोजन खा रहे हैं। ब्रह्मा भोजन खाते हो कि साधारण भोजन घर में खाते हो, कैसे पता लगेगा? खाना तो वही बनाते हैं, स्टाइल तो वही है, तरीका तो वही है, कोई अलग चीज़ तो डालते नहीं है, तो क्या पता लगता है ब्रह्मा भोजन खाया कि घर का साधारण भोजन खाया? पहले भोग लगाते हो किसको? जिसने भोग लगा के नहीं खाया, चाहे फ्रूट भी लेके आया है, अगर भोग लगा के नहीं खाया तो वो गृहस्थी हो, ट्रस्टी नहीं हो। ठीक है, घर में फ्रूट भी लाना है तो पहले बाबा को भोग लगाओ, फिर फ्रिज में रख दो, फिर जो मर्जी खाए। ऐसे नहीं हो कि आपने रख दिया, बाद में याद आया कि यार भोग लगाना है, पहले उससे पहले किसी ने खा लिया, तो समझ लो आप ट्रस्टी नहीं हो। बाबा पे आपको, बाबा को आपको फिर विश्वास नहीं होगा, बाबा को ट्रस्ट नहीं होगा आप पर। तो पहले भोग किसको लगाते हो? बाप को अर्पण करते हो ना, बाबा ये सब आपका दिया हुआ है, आपके लिए है, ऐसे करते हो ना। अर्पण करना अर्थात बाप का खाना, उसको भोग लगा दिया। जो, जो देता है, घर का बड़ा होता, मुखिया होता है, उसको खिलाना मीन्स, उसको खिलाना मीन्स उसी का खा रहे हैं। बाबा को भोग लगाया, अर्पण कर दिया, यानी बाप का खाना। तो ब्रह्मा भोजन खाते हो तब ब्रह्मा भोजन बन गया। अगर आपने भोग नहीं लगाया बाबा को, ऐसे ही खाना खा लिया, तो उस दिन याद रखना ब्रह्मा भोजन नहीं खाया हमने। चाहे बच्चों के अर्थ भी लगाते हो, घर में खर्चा तो करना पड़ेगा घर बच्चों के लिए भी, चाहे बच्चों के अर्थ भी लगाते हो, वो भी डायरेक्शन अनुसार लगाते हो। बाबा फीस भरनी है, ये काम करना है, कपड़े लेने हैं, बाबा ले लेना, ये करते थे ना, सारा खर्चा तो करते करते हैं। जैसे समर्पित बहनें वह समर्पित भाई भिन्न भिन्न कार्य में तन मन भी लगाते हैं तो धन भी लगाते हैं। जो बाबा के बच्चे भी समर्पित हैं, नौकरी करते हैं, वो भी सारे पैसे वहीं पर लगाते हैं। ऐसे प्रवृत्ति में रहने वाले भी चाहे तन लगाते चाहे धन लगाते, बाप की श्रीमत परमानी अमानत समझ कार्य में लगाते हो। ऐसे करते हो ना कि बाबा का मेरा सब कुछ बाबा का है। बाबा ने मुरली में कहा बच्चे लगा दो यहाँ पर तो ठीक है, नहीं लगाया तो नहीं लगाना। तो अमानत में खयानत, अमानत में खयानत अथवा मनमत, मेरे विचार से तो ऐसा करना चाहिए, ये तो नहीं मिलाते हो ना, मनमत तो नहीं मिलाते हो ना। तो परमात्म पालना सब ब्राह्मण आत्माओं को मिली रही है। पालना की शक्ति है, पालना की जाती है शक्तिशाली बनाने के लिए। पालना क्यों करते हैं? ताकि बच्चे पावरफुल बन जाए। माता की पालना का प्रत्यक्ष रूप जो दिखता है रूप क्या होता है? बच्चा शक्तिशाली बनता है, खिलाती है पिलाती है ना। वो माता को यही होता है कि बच्चे खा पी के जाएं अच्छा भला करके, तो वो बच्चे को शक्तिशाली बनाती है। तो माँ कौन है? ब्रह्मा माँ है। तो ब्रह्मा माँ की पालना द्वारा सभी मास्टर सर्वशक्तिमान बने हो, लेकिन कोई बच्चे सदा शक्तियों को कार्य में लगाते और कोई बच्चे प्राप्त शक्तियों को, या ये कहो प्राप्त पालना को कार्य में नहीं लगाते, अर्थात पालना को प्रैक्टिकल में नहीं लाते। इसलिए श्रेष्ठ पालना मिलते हुए भी कमजोर रह जाते हैं और भाग्य की लकीर खंडित हो जाती है। कहाँ भाग्य का ग्राफ ऐसा जाना था, फिर खंडित हो गई। बाबा तो अच्छी तरह पाल रहा है, बच्चे भोग लगा रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, जहाँ थोड़ी गड़बड़ की अपनी किस्मत खुद खराब कर ली। तीसरा है पढ़ाई। ऐसे ही पढ़ाई की लकीर, पढ़ाई का एम ऑब्जेक्ट क्या हमारा लक्ष्य ही है?
श्रेष्ठ पद को प्राप्त करना। शिक्षक, बाप, पढ़ाई सबको एक ही पढ़ाता और एक ही समय पर पढ़ाता। मुरली सब एक ही समय सुनते हो, इकट्ठे सुनते हो। लेकिन लेकिन जो श्रेष्ठ ब्राह्मण जीवन का व पढ़ाई का पद अथवा नशा है, वो सबको एक जैसा नहीं रहता। पढ़ाई का मुरली का क्या बाबा ने बोला, कितना नशा रहना चाहिए, वो सबको एक जैसा नहीं रहता। पढ़ाई से क्या बनते हैं हम? फरिश्ता सो देवता। स्टेटस को सदा स्मृति में नहीं रखते। इसीलिए क्या होता है फिर? मैं इस पढ़ाई से फरिश्ता सो देवता बनने वाला हूं, ये भूल जाते हैं। तो भाग्य की लकीर में अंतर पड़ जाता है। एक एक चीज बाबा बता रहे हैं। पढ़ाई इतने ध्यान से पढ़ो, किस्मत बन गई। बाबा की पालना के हिसाब से चलो, श्रीमत के हिसाब से चलो, किस्मत बन गई। मेरा दिव्य जन्म है, बस मैं बाबा ने मुझे पिछला जन्म से मर गया, नया जन्म है। ये बात हमेशा याद रखो, किस्मत बन गई। चौथा है ऐसे ही सेवा की लकीर। अब सेवा की विशेषता है, क्या है सेवा की विशेषता? निस्वार्थ सेवा क्या है? जो ब्रह्मा बाप ने साकार रूप में अंतिम वरदान रूप में स्मृति दिलाई। क्या थे तीन महावाक्य? निराकारी, निर्विकारी और निरहंकारी। अब तीनों को कैसे यूज करना है सुनो। निराकारी स्थिति में स्थित होने के बिना, मैं आत्मा हूं, सभी आत्माएं हैं, ऐसी स्थिति में स्थित होने के बिना किसी भी आत्मा को सेवा का फल नहीं दे सकते। क्यों? क्योंकि आत्मा का तीर आत्मा को लगता है। देहभान से किया वो तो बाहर ही लगेगा तीर, अंदर तो लगेगा तीर। स्वयं सदा इस स्थिति में स्थित नहीं है तो जिनकी सेवा करते वो भी सदा स्मृति स्वरूप नहीं बन सकते। जिस भान से आपने सेवा की है वो ही उनके अंदर जाएगा। ये होगी निराकारी स्थिति, सिर्फ आत्मिक स्मृति। हम सब भाई बहन हैं, एक ही की संतान है, ठीक है। इस स्वरूप में सेवा करो। फिर ऐसे ही निर्विकारी, कोई भी विकार का अंश अन्य आत्मा के शूद्र वंश को परिवर्तन कर ब्राह्मण वंशी नहीं बना सकता। अगर आप में कोई कमजोरी है तो उसको ब्राह्मण नहीं बना सकता, वही शूद्र वंशी रहेगा वो। मतलब उस आत्मा को भी मेहनत करनी पड़ती है। इसीलिए मोहब्बत का फल सदा अनुभव नहीं कर सकते। ठीक है ना, मोहब्बत में तो जल्दी जल्दी काम हो जाता है, पर विकार था इसलिए वो प्रभाव नहीं पड़ा। फिर निरअहंकारी, सेवा का अर्थ ही है कोई अहंकार नहीं है। उस सेवा का अर्थ ही है फल स्वरूप बन झुकना। जब पेड़ को वो फल लग जाते हैं तो वो झुक जाता है। तो आपको भी कोई कुछ बोलता है, कुछ बोलता है तो आपकी ईगो क्लैश तो नहीं होती, आपके संस्कारों की टकराव तो नहीं होती, झुक जाते हो, झुक जाते हो, इनमें फल लग गए आपको। तो यानी बिना निर्माण बने निर्माण अर्थात सेवा में सफलता नहीं मिल सकती। किसी का कंस्ट्रक्शन करना है तो जब तक आप ईगो लेस नहीं होंगे, डाउन टू अर्थ नहीं होंगे, तब तक सफलता नहीं मिल सकती। तो निराकारी, निर्विकारी, निरअहंकारी, इन तीनों वरदानों को सदा सदा सेवा में प्रैक्टिकल में लाना, इसको कहते हैं अखंड भाग्य की रेखा। कैसे अखंड भाग्य बनेगा आपका? कैसे बनेगा? निराकारी, निर्विकारी और निरअहंकारी बनकर के सेवा करना। अब चारों ही भाग्य की रेखाओं को चेक करो कि अखंड है या खंडित है, स्पष्ट है या अस्पष्ट है।
फिर कोटों में कोई तो बन गए हैं। दुनिया की कितनी आत्माएं हैं, करोड़ों आत्माएं हैं, उनमें से करोड़ों में से तो हमने बाबा को पहचान लिया, वो तो बन गए, लेकिन बनना है कोई में भी कोई, जो करोड़ों में से कोई में से कोई थे उनमें से भी कोई बनना है, स्पेशल बनना है। जो कोई में कोई होगा, जो कोई में भी ना कोई होगा, वही अब संगम युग पर सर्व का माननीय और भविष्य में पूजनीय बनता है। अभी सब उसका रिस्पेक्ट करेंगे, रिगार्ड करेंगे संगम युग पर। अगर सभी आपका रिस्पेक्ट रिगार्ड कर रहे हैं तो समझ लो आगे भी आप सतयुग में पूजनीय बन रहे हो। माना जो अखंड भाग्य के लकीरवान है उसकी निशानी है वो अब भी सर्व ब्राह्मण परिवार का प्यारा होगा। बाकी बाहर वालों की बात नहीं बाबा कर रहे, जो ब्राह्मण परिवार है पूरा उसका प्यारा होगा। तो माननीय होने के कारण सब मानेंगे उसको, सब रिस्पेक्ट देंगे उनको। माननीय होने के कारण क्या फायदा होगा? जब सब उसकी रिस्पेक्ट करेंगे, सब उसकी मानेंगे, तो क्या होगा? सर्व की दुआएं श्रेष्ठ आत्माओं के भाग्य की लकीर को चमकाती रहती। एक तो आपने अपना पुरुषार्थ किया, उससे चढ़े, और दूसरे सब आपका रिस्पेक्ट इतना रिगार्ड कर रहे हैं, वो आपको दुआएं देंगे, जी बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं, वो आपका भाग्य को चमका रही हैं। अब, अब अपने आप से पूछो मैं कौन? पूछो अपने आप से कि मैं कौन। तो सुना आज बाबा ने क्या देखा? अब दुनिया वाले कहते हैं पालनहार है, जन्मदाता है। दुनिया भी कहते हैं ना, वही पाल रहा है जी, वही सब करवा रहा है जी, उसी ने दुनिया में भेजा है जी। लेकिन, लेकिन जन्मदाता का परिचय ही नहीं है। नहीं, उनको पता ही नहीं कौन है वो, ऐसे ही बोलते हैं। और आप नशे से कह सकते हो कि जन्मदाता परमात्मा कैसे है, पालनहार परमात्मा कैसे है।
कैसे है? तो ब्रह्मा माँ की पालना भी मिल रही है और बाप की श्रेष्ठ मत पर योग्य आत्माएं बन गए। बाप बच्चे को योग्य बनाता है और माँ शक्तिशाली बनाती है। नहीं, माँ को होता है बच्चा ऐसे ना निकल जाए घर से, नाश्ता नुश्ता करा के भेजूं, खाना पीना खिला के भेजूं, है ना, इसलिए बच्चा शक्तिशाली बन जाता है। और बाप, बाप क्या करता है, अच्छा तरह पढ़ाई लिखाई कराए उसका, योग्य बनाए उसको। दोनों अनुभव है ना। <clears throat> अच्छा, गीता पाठशाला वाले ज्यादा हैं, ज्यादा आए ना गीता पाठशाला वाले यहाँ पर हैं। गीता पाठशाला वाले कौन हुए? गीता पाठशाला है ना यहाँ पर, कौन हुए गीता पाठशाला वाले? <clears throat> माना गीता का ज्ञान सुनने वाले, गीता का ज्ञान सुनने वाले कौन है? हम ही है ना। तो बाबा कहते हैं हे अर्जुन, हे अर्जुन है, सभी अर्जुन है। अर्जुन, अर्जुन माना अर्जित कर रहा है, जो ज्ञान अंदर जा रहा है उसके पता है मेरे लिए सब कुछ चाहिए। अर्जुन समझकर गीता ज्ञान सुनते हो या अर्जुन दूसरा है? क्या समझते हो? जब मुरली सुन रहे हो तो अर्जुन मैं ही हूं, आज बाबा ने सिर्फ और सिर्फ मेरे लिए महावाक्य उच्चार रहे हैं ये, ऐसा समझते हो या किसी और के लिए है? मैं अर्जुन हूं, इन्वर्टेड कॉमर्स में आपने बोला, क्या बोला सबने? मैं अर्जुन हूं, ये समझते हो और सदैव ये अनुभव करके सुनो कि मैं अर्जुन हूं, मुझे विशेष <clears throat> भगवान गीता का ज्ञान सुना रहा है। I am a special soul, मुझे स्पेशल भगवान ने मुरली सुना रहा है। <clears throat> अब गीता पाठशाला वाले तो सबसे नंबर वन निकल जाएंगे। ठीक है जी, क्या बाबा ने आपको बोला? आप तो सबसे नंबर वन निकल जाएंगे। तो इस विधि से सुनो तो आगे चले जाएंगे। टीचर्स को भी बिजी रहने के लिए गीता पाठशालाएं अच्छी हैं। टीचर बिजी रहेंगे इसमें। गीता पाठशाला क्या करती है? चक्रवर्ती भी बनाती और बिजी भी रखती है ना। पूरे ग्लोब के राजा भी बनोगे और बिजी भी रहोगे। वृद्धि भी अच्छी होती है, मेहनत कम लेते हैं, मददगार ज्यादा बनते हैं। आपको मेहनत कम करनी पड़ेगी, किसी को भी बोलोगे मदद होगी, फटाफट सब मदद करने लग जाएंगे आपकी। बलिहारी तो गीता पाठशाला वालों की है ना, इसलिए गांव वाले बाप को प्यारे लगते हैं। बड़े स्थानों पर माया भी बड़े रूप की आती है, गांव वालों को माया भी गांव वाली आती है, छोटी मोटी आती है। इसलिए बहुत अच्छे हो गांव वाले हो, ज्यादा संख्या कहाँ की है? लेकिन अभी तो सभी मधुबन निवासी है ना, गांव के ना शहर के, सब कौन है? मधुबन निवासी। सभी टीचर्स की परमानेंट एड्रेस कौन सी है? मधुबन है ना। क्या आपकी परमानेंट एड्रेस? कोई आपको पूछे जी होम टाउन कहाँ है आपका? मधुबन नहीं बोलना हमेशा आपने। <clears throat> बाबा ने कहा मधुबन दुकान है वह घर है, कि वो दुकान है ये घर है, क्या कहते हो? ज्यादा क्या याद रहता है, घर या दुकान? कोई कोई को दुकान ज्यादा याद रहती है, बिजनेसमैन को ज्यादा दुकान याद रहती है। सोएंगे तो भी दुकान याद आएगी। आप लोग जहां चाहो बुद्धि को स्थित कर सकते हो, सेवा केंद्र पर रहते भी मधुबन निवासी बन सकते और मधुबन में रहते भी सेवाधारी बन सकते हो। ये अभ्यास है ना, अभ्यास है ना, ये वाला थॉट ही है, वहां पहुंचा दो। मतलब सेकंड में सोचा और वहीं पर स्थित हुआ। सोचो मधुबन में हूं मैं, पहुंच गए सब, पहुंच गए पांडव भवन में सारे पहुंच गए। कितना अच्छा लग रहा है ना, सबके चेहरे खिल गए ना बस बस सोच के ही। ये है टीचर के स्थिति की विशेषता। बुद्धि भी समर्पित है ना, टीचर्स को बोल रहे हैं बुद्धि भी समर्पित है ना, वह सिर्फ सेवा के लिए समर्पित हुए हो कि हाँ जी चलो सेवा करेंगे। बुद्धि भी समर्पित है तो समर्पित बुद्धि अर्थात जहां चाहे जब चाहे वहां स्थित हो जाए। ये विशेषता की निशानी है। बुद्धि सहित समर्पित, ऐसे हो ना, या बुद्धि से आधी समर्पित है और शरीर से सारी है। अब कोई कोई टीचर्स भी कहती है, टीचर्स भी क्या कहती हैं, योग में बैठते हैं तो आत्म अभिमानी होने के बदले सेवा याद आती है। सेवा के प्लानिंग योग में अमृत वेला कि बाबा ने टच कराया, बच्चे ऐसे सेवा करो, ऐसे सेवा करो। पर बाबा ने कहा लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि लास्ट समय अगर अशरीरी बनने की बजाय सेवा का भी संकल्प चला, चाहे बाबा की सेवा है उसका भी संकल्प चला, तो सेकंड के पेपर में फेल हो जाएंगे। सेकंड में बाबा ने कहना है अशरीरी हो, अशरीरी होकर परमधाम पहुंच गए, वही बचाएगा आपको। ये अभ्यास बहुत जरूरी करना है, अदरवाइज चाहे सेवा भी कर रहे हो फेल हो जाएंगे। उस समय विनाश के समय, अंतिम समय में सिवाय बाप के निराकारी, निर्विकारी, निरअहंकारी और कुछ याद नहीं। ब्रह्मा बाप ने अंतिम स्टेज यही बनाई ना, बिल्कुल निराकारी। सेवा में फिर भी साकार में आ जाएंगे ना, अब परम धाम चले गए, सेवा तो यहीं की होगी। इसलिए ये अभ्यास करो, जिस समय जो चाहे वो स्थिति हो, नहीं तो धोखा मिल जाएगा। बाबा पहले अलर्ट कर रहे हैं, ऐसे नहीं सोचो सेवा का ही तो संकल्प आया, खराब संकल्प या नेगेटिव संकल्प तो नहीं आया, विकल्प तो नहीं आया, ये तो नहीं आया ना, नेगेटिव थॉट तो नहीं आया, कोई फालतू विचार तो नहीं आया, सेवा का ही आया। तो बाबा कहते हैं लेकिन कंट्रोलिंग पावर तो नहीं हुई ना, कंट्रोल तो नहीं किया थॉट्स को, अपने बुद्धि को कंट्रोल तो नहीं किया, कंट्रोलिंग पावर तो नहीं हुई ना। कंट्रोलिंग पावर नहीं तो रूलिंग पावर आ नहीं सकती, फिर रूलर बन नहीं सकेंगे।
पूरे विश्व का रूल करना ना, सब विश्व महाराजन बनना है ना, तो उसके लिए पहले चाहिए कंट्रोलिंग पावर, फिर रूलिंग पावर। तो अभ्यास करो, वो भी अभी से, अभी से। बहुत काल का अभ्यास चाहिए कि लास्ट में कवर कर लेंगे, लास्ट में कुछ नहीं होना। अभी से अभ्यास चाहिए, इसको हल्का नहीं छोड़ो। तो सुना, टीचर्स को क्या अभ्यास करना है, तब कहेंगे टीचर्स बाप को फॉलो करने वाली है। सदा ब्रह्मा बाप को सामने रखो और तीन वरदान याद रखो और फॉलो करो। फॉलो किसमें करना है? अंतिम जो बाबा ने शब्द उचारे उसको फॉलो करना है। ये तो सहज है ना। ये अंतिम वरदान बहुत शक्तिशाली हैं। इन तीनों वरदानों को अगर सदा स्मृति में रखते प्रैक्टिकल में आओ तो बाप के दिल तखत नशीन और राज्य तखत के अधिकारी जरूर बनेंगे। फिर अव्यक्त बाप दादा की जोन वाइज बच्चों से मुलाकात। तो महाराष्ट्र जोन था, महाराष्ट्र ग्रुप था। सुनो बाबा ने क्या बोला आज, सदा अपने को सर्व प्राप्तियों से भरपूर अनुभव करते हो। बाबा मिला, सब कुछ मिल गया, ऐसा अनुभव करते हो? कभी खाली तो नहीं हो जाते, कभी खाली तो नहीं हो जाते, क्योंकि बाप ने इतनी प्राप्तियां कराई है। अगर सर्व प्राप्ति अपने में जमा करो तो कभी भी खाली हो ही नहीं सकते। तो इस जन्म की तो बात ही नहीं है, लेकिन अनेक जन्म भी यहाँ की भरपूरता साथ रहेगी। यहीं पर भरना सब कुछ हमने, वही साथ चलेगी। तो जब इतना दिया ही है जो भविष्य में भी चलना है, तो अभी खाली कैसे होंगे? अगर बुद्धि खाली रही, बुद्धि में बाबा का ज्ञान नहीं है, गुण नहीं है, शक्तियां नहीं है, अगर बुद्धि खाली रही तो हलचल रहेगी, फ्लक्चुएशन आएगी आएगी। अब कोई भी चीज अगर फुल भरी नहीं होती तो उसमें हलचल होती है। अध जल गगरी छलक जाए, आधे भरिएगी तो छलकेगी ना। तो भरपूर होने की निशानी है आप भरपूर हो बाबा की प्राप्तियों से। क्या निशानी है उसकी? तो भरपूर होने की निशानी है कि माया को आने की मार्जिन नहीं है। माया ही हिलाती है, तो माया आती है या नहीं? पूछ रहे बाबा, माया आती है या नहीं? संकल्प में भी आती है। माया के राज्य में तो आधा कल्प अनुभव किया और अभी अपने राज्य में जा रहे हो। जब माया जीत बनेंगे तभी तो फिर अपना राज्य आएगा। और माया जीत बनने का सह साधन क्या है? माया जीत बनने का सह साधन सदा प्राप्तियों से भरपूर रहो। बाबा की जो प्राप्ति मिल रही है उससे भरपूर रहो, कोई एक भी प्राप्ति से वंचित नहीं रहो, सर्व प्राप्ति हो। ऐसे नहीं ये तो है, सारी प्राप्तियां तो है, एक बात नहीं तो कोई हर्जा नहीं, इतना कुछ तो मिल ही गया, एक बात की कमी है तो कोई बात नहीं। अगर जरा भी कमी होगी तो माया छोड़ेगी नहीं, उसी जगह से ही लाएगी, है ना। तो क्या करेगी माया? कई कहते हैं ना माया आ रही है मेरे पास, माया बहुत आती है। माया नहीं आ रही, कोई किसी को तंग नहीं कर रहा, वो आप में कमी कमजोरी है, वो बार बार आपका पेपर ले रही है कि जहां पर चोट लगती है ना, बार बार वही चोट लगती है। तो इसलिए आप में वो कमी है, एक्सेप्ट करो, दूसरे को ब्लेम गेम ना करो, एक्सेप्ट कर लो मेरे में कमी है, मुझे सुधारनी है, वो कमी सुधर जाएगी तो आपके पास प्रॉब्लम भी कभी नहीं आएगी। समझिए ना। अगर ज़रा भी कमी होगी तो माया छोड़ेगी नहीं, उसी जगह से हिलाएगी। तो माया को आने की मार्जिन ही ना हो। आ गई मैं आ गई, फिर भगाओ तो उसमें टाइम जाता है। तो माया जीत बने हो, ये नहीं सोचो दो तीन वर्ष में तो हो ही जाएंगे।
याद क्या रखो, ब्राह्मणों के लिए ही स्लोगन है, अभी नहीं तो कभी नहीं। अभी माया को नहीं जीता तो कभी नहीं जीत सकते, आगे देख लेंगे, देखते ही रह जाओगे। तो अब समय की रफ्तार के प्रमाण कोई भी समय कुछ भी हो सकता है। बाबा चेतावनी दे रहे हैं, इशारा दे रहे हैं, समय ऐसा आ गया है कि कभी भी कुछ हो सकता है। इसलिए क्या करो, तीव्र पुरुषार्थी बनो। बाबा की मुरली सुनी, बाबा के महावाक्य सुने और उसी सेकंड चेंज हो जाओ। यह तीव्र पुरुषार्थी बनना। अच्छा अच्छा, सर्व बाप समान सदा नॉलेजफुल और पावरफुल बच्चों को, ज्ञानी और योगी बच्चों को सदा भाग्य विधाता द्वारा श्रेष्ठ भाग्य की स्पष्ट रेखाओं वाले भाग्यवान बच्चों को सदा बाप समान त्रिवरदान प्राप्त हुए। कौन से त्रिवरदान? निराकारी, निर्विकारी और निरहंकारी प्राप्त हुए विशेष आत्माओं को और सदा ब्राह्मण जन्म की पालना और पढ़ाई को आगे बढ़ाने वाले ऐसे अखंड भाग्यवान बच्चों को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते जी। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को नमस्ते। वरदान है समय और संकल्प सहित अपने सर्व खजानों को विल करने वाले मोह जीत भव। दोबारा बोलता हूं, समय और संकल्प सहित अपने सर्व खजानों को विल करने वाले मोह जीत भव। बाबा ने वर्णन किया, जैसे बच्चे को सब कुछ विल किया जाता है, मरने से पहले विल लिखा जाता है कि मेरे बाद मेरा बच्चा वारिस होगा इसका। जैसे बच्चे को सब कुछ विल किया जाता है, ऐसी आप लोग भी बाप को अपना वारिस बनाकर सब कुछ विल कर दो तो विल पावर आ जाएगी। बाबा को अपना बच्चा बना लो और बाबा का आज के बाद सब कुछ आपके लिए, आपका ही है, तो उससे विल पावर आ जाएगी।
इस विल पावर से फायदा क्या होगा? मोह स्वतः नष्ट हो जाएगा। जैसे साकार बाप ने पूरा ही अपने को विल किया, वैसे आप लोगों की जो स्मृति है, समय है और संकल्पों का खजाना है, उसे विल कर दो। जो भी मेमोरीज में आपकी है, ठीक है ना, जो टाइम है, संकल्प है, उसे विल करो। अर्थात विल करना अर्थात श्रीमत प्रमाण सेवाओं में लगाओ, श्रीमत प्रमाण सेवाओं में लगाओ तो मोहजीत और बंधन मुक्त बन जाएंगे। ये ना को बाबा बंधन है मेरे मिटा दो, नहीं, बोलना कुछ नहीं है। जो आपके पास है सेवा में लगा दो, अपना बंधन खत्म हो जाएंगे, अपना मोहजीत बन जाएंगे। उसके लिए क्या स्लोगन है? एक दूसरे का स्नेही बनने के लिए। स्नेह तो सबसे चाहिए, उसके लिए क्या चाहिए? सरलता और सहनशीलता का गुण धारण करो। फिर आज लास्ट संडे है मंथ का, तो आज के लिए सूचना है कि आज साढ़े छः से साढ़े सात तक रहम दिल दाता स्वरूप और संपूर्ण पवित्र स्वरूप में स्थित हो सर्व आत्माओं को पवित्रता, सुख शांति की अंजलि देने की सेवा करो। ठीक है, om shanti.